Good morning dear students. Today we will learn how to write uh, a central idea of the poem. ठीक है, it is our first lesson, a photography. अब यहाँ पर हमने लिखा पोएट कौन है, पोएट नहीं है जबकि पोएटेस हैं, ठीक है, Shirley Toulson. Central idea of the poem आपको लिखना है तो सेंट्रल आइडिया में क्या लिखते हैं हम, पोएम की बेसिक थीम नोट करते हैं। जैसे लिखा गया, the present poem is very sentimental, it reminds us our childhood means वो कागज की किश्ती और बारिश का पानी। A boat of paper and rain's water where we played without tension. Poetess tells us about our life that is short and full of uncertainty. A stage slips into another so fast we can't realize it. When we think how we reach here, become overwhelmed. We remember only the memory of the past. In this poem, poetess tells us three stages of life through her mother's life. It teaches us to utilize our time and take enjoy in each event of life. Clear हो गया? तो आप लोगों को ये पता होना चाहिए, ये पहली पोएम है आपकी अ फोटोग्राफी, अ फोटोग्राफ, जिसकी कवयित्री हैं सर शेरिल टॉलसन। और उन्होंने इस कविता के माध्यम से, मतलब इस पोएम के माध्यम से आप लोगों को ये बताना चाहा, मतलब रीडर को बताना चाहा, आप लोगों के सेंस में यहाँ पर है जो पोएम पढ़ते हैं कि ये जो वर्तमान पोएम है ना बहुत सेंटिमेंटल है, मतलब बहुत भावुक कविता है, जो हमें ये याद दिलाती है कि हम हमारा बचपन का जीवन कैसे था, मतलब कि बचपन में हम कैसे खेलते थे, आगे समझ नहीं, उसके बारे में बताया गया है। और उसके बाद पोएटेस ने हमें बताया, poetess tells us about life that is short and full of uncertainty. ये जो हमारा जीवन है बहुत क्या है, छोटा और किससे भरा हुआ है, अनिश्चितता से भरा हुआ है। एक स्टेज जो है वो दूसरी स्टेज में कितनी तेजी से चली जाती है कि हमें एहसास नहीं होता। जब हम सोचते हैं, when we think how we reach here, मैं यहाँ कैसे पहुँचा अथवा हम कैसे पहुँचे, बिकम ओवरहेल्म्ड, हम क्या हो जाते हैं, भाव विभोर उठते हैं। We remember only the memory of the past, अब हमारे, हम केवल याद करते हैं अपनी पुरानी यादों को। In this poem poetess tells us, इस कविता में कवित्री हमें बताना चाहती है थ्री स्टेजेस ऑफ लाइफ, जीवन के तीन स्टेज का मतलब होता है चरण को, थ्रू हर मदर्स लाइफ, अपनी माँ के जीवन के अपने माँ के जीवन से होकर के, मतलब अपनी माँ के जीवन के बारे में बताते हुए जीवन के तीन अवस्थाओं को बताया है। इट टीचेस अस, ये हमें पढ़ाती है टू यूटिलाइज आवर टाइम, अपने समय का सदुपयोग करने के लिए, and take enjoy in each event of life, और जीवन के प्रत्येक क्षण का आनंद लेने के लिए। Okay, thank you for this class. Write down this central idea in your notebook.